Hello everyone, welcome to Ruhi kids learning. आज की वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी class 3 Hindi Worksheet. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
फर्स्ट Worksheet है, नीचे दिए गए शब्दों का दो दो पर्यायवाची शब्द लिखें। यहाँ पे बच्चों को क्या करना है, जो शब्द दिए हुए हैं उनका दो दो पर्यायवाची शब्द लिखना है। फर्स्ट में है आँख, तो आँख का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? नयन और नेत्र, तो यहाँ पे लिख देंगे। फिर है अंग, तो अंग का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? शरीर और तन। आकाश, आकाश का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? गगन और नभ। फिर है रात, तो हो जाएगा रात्रि और निशा। फूल, फूल का क्या होता है बच्चों? पुष्प और सुमन। फिर है प्रातः, तो प्रातः का क्या हो जाएगा? सुबह, सवेरा। नेक्स्ट Worksheet है, रिक्त स्थान पर उचित शब्द लिखिए। यहाँ पे बच्चों को क्या करना है, रिक्त स्थान में उचित शब्द भरकर वाक्य को पूरा करना है। तो यहाँ फर्स्ट में है कल डैश अपने दादी के घर जाऊंगी, हम या मैं, तो क्या हो जाएगा? कल मैं अपने दादी के घर जाऊंगी। अगर यहाँ पे जाएंगे होता तो क्या हो जाता? हम, कल हम अपने दादी के घर जाएंगे, पर यहाँ पे जाऊंगी है तो क्या हो जाएगा? मैं। सेकंड है तुम डैश पढ़ाई करो, अपना या तुम्हारा, तो तुम अपना पढ़ाई करो। नेक्स्ट है मेरे पास कई डैश किताबें हैं, मोटी या लंबी, तो किताबें मोटी होती है तो यहाँ पे लिख देंगे मेरे पास कई मोटी किताबें हैं। नेक्स्ट है राम प्रतिदिन स्कूल डैश है, जाती है या जाता है, तो राम यहाँ पे पुल्लिंग है तो क्या हो जाएगा? जाता है।
फिर है मेरी माँ खाना डैश है। माँ खाना बनाता है या बनाती है? तो माँ स्त्रीलिंग है तो क्या हो जाएगा? बनाती है। आगे है दिए गए गलत शब्दों का शुद्ध रूप लिखिए। इस Worksheet में बच्चों को क्या करना है, यहाँ पे गलत शब्द लिखे हुए हैं उनको शुद्ध करके लिखना है। तो फर्स्ट में है जूता, तो जूता ऐसे नहीं होता है, जूता होता है ज में बड़ी ऊ की मात्रा जूता, तो यहाँ पे जूता लिख देंगे इस तरीके से। फिर है घोड़ा, तो घोड़ा नहीं होता है बच्चों, क्या होता है? घोड़ा। फिर है पैसा, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे शुद्ध करके पैसा। फिर है किताब, तो किताब यहाँ पे गलत है, क में छोटी की मात्रा की ता अब। फिर है आँख, आँख कुछ नहीं होता है, क्या होता है? आँख, तो इस तरीके से लिख देंगे। नेक्स्ट है फूल, फूल में बड़ी ऊ की मात्रा होता है तो यहाँ पे लिख देंगे फ में बड़ी ऊ की मात्रा फू ल, फूल। नेक्स्ट Worksheet है अनेक शब्दों को एक शब्द के साथ मिलान करो। इस Worksheet में बच्चों को क्या करना है, इधर अनेक शब्द दिए हुए हैं और इधर उनका एक शब्द दिया हुआ है, जो सही है उसके साथ मिलान करना है। जैसे यहाँ पे फर्स्ट में है लालच करने वाला, तो लालच करने वाला को क्या बोलेंगे? लालची, तो लालची के साथ मिला देंगे। फिर है शहर में रहने वाला, जो शहर में रहता है उसको क्या बोलते हैं? शहरी। जो दान देता हो दानी। जो गीत गाता हो तो उसको क्या बोलते हैं? गायक। जो कभी ना मरे अमर। जो पढ़ा लिखा ना हो उसको क्या बोलते हैं? अनपढ़। फिर है जो डरता हो उसको क्या बोलेंगे? डरपोक। नेक्स्ट Worksheet है दिए गए शब्दों का लिंग बदलो। इस Worksheet में बच्चों को क्या करना है, यहाँ पे कुछ शब्द दिए हुए हैं उनका लिंग बदल कर लिखना है। जैसे यहाँ पे फर्स्ट में है लड़की, तो लिंग बदलेंगे तो क्या हो जाएगा? लड़का, तो यहाँ पे लिख देंगे लड़का। फिर यहाँ पे है माता, तो क्या हो जाएगा? पिता। नानी, नाना। मोरनी, लिंग बदलेंगे तो क्या हो जाएगा? मोर। नौकरानी, तो हो जाएगा नौकर। राजकुमारी, तो क्या हो जाएगा? राजकुमार।
सौतेली, सौतेला, देवी, तो हो जाएगा देव। नेक्स्ट Worksheets है निम्नलिखित सर्वनाम शब्दों का वाक्य बनाओ। इस Worksheets में बच्चों को क्या करना है, इधर सर्वनाम शब्द दिए हुए हैं, उनसे उन्हें वाक्य बनाना है। आप कुछ भी वाक्य बना सकते हैं, बस उसमें मैं आना चाहिए, हम आना चाहिए, तुम आना चाहिए। जैसे यहाँ फर्स्ट में है मैं, तो यहाँ पे बनाएंगे मैं प्रतिदिन स्कूल जाती हूँ। नेक्स्ट है हम, तो इससे भी वाक्य बनाएंगे। हम कल दिल्ली जाएंगे। नेक्स्ट है तुम, तो बनाएंगे वाक्य तुम अच्छी लड़की हो। इसी तरह पूरा वाक्य बना के कंप्लीट कर लेंगे। नेक्स्ट Worksheets है विशेषण शब्द को रेखांकित करो। इस Worksheets में बच्चों को क्या करना है, दिए हुए वाक्य में से जो विशेषण शब्द है उसको रेखांकित करना है। जैसे यहाँ पे है यह खिलौना नया है, तो खिलौना कैसा है, नया, तो उसकी विशेषता क्या हो गई, नया, तो इसको रेखांकित कर देंगे। नेक्स्ट है मेरे पास नई कलम है, तो कलम कैसा है, नई, तो नई उसकी विशेषता हो गई, तो इसे भी रेखांकित कर देंगे। फिर है मेरा घर बड़ा है, तो कैसा है, बड़ा है, तो विशेषण क्या हो जाएगा, बड़ा। यह फूल लाल है, फूल कैसा है, लाल, तो लाल उसकी विशेषता है। फिर है आम बहुत मीठा है, आम कैसा है, मीठा, तो ये भी विशेषण हो गया। फिर है सीमा अच्छी लड़की है, सीमा कैसी लड़की है, अच्छी, तो उसकी विशेषता क्या है कि वो अच्छी है, तो ये विशेषण शब्द है। नेक्स्ट Worksheets है दिए गए शब्दों का विलोम शब्द लिखिए। इस Worksheets में बच्चों को क्या करना है, कुछ शब्द दिए हुए हैं उनका विलोम शब्द लिखना है, यानी कि उल्टा शब्द। तो यहाँ फर्स्ट में है उठना, तो उल्टा इसका क्या हो जाएगा, बैठना।
नेक्स्ट है हंसना, तो हो जाएगा रोना। जीवन, मृत्यु। फिर है वीर, तो क्या हो जाएगा? कायर। नेक्स्ट है जोड़ना, तो हो जाएगा तोड़ना। एक, एक का विलोम शब्द होता है अनेक, तो यहाँ पे लिख देंगे अनेक।
तो ये था class 3 Hindi worksheet. I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.